देखिए अभी तक आपने कॉन्वेक्स या कॉन्केव लेंस की फोकल लेंथ का फॉर्मूला पढ़ा, क्या था? One upon F is equal to one by V minus one by U, ठीक है। अब हम दो लेंसेज को कंबाइन किए दे रहे हैं, दो थिन लेंसेज को कंबाइन करेंगे। Combined focal length of two, दो थिन लेंसेज हैं ये, ठीक है। कंबाइन कैसे करेंगे, जब प्रैक्टिकल आप करोगे तो आपको एक स्टैंड मिलेगा, उस स्टैंड में दो लेंस लगाने का जगह, जगह होती है, दोनों को कंबाइन करके रख दिया जाता है, ठीक है। देखो ध्यान से, तो पहला हम केस लेंगे, फर्स्ट केस लेंगे, in both are convex, both are convex, दोनों कैसे लेंस हैं, कॉन्वेक्स लेंस हैं। देखिए हम, हमने कहा ये एक कॉन्वेक्स लेंस है L one, suppose L one is a convex lens, L one, पहले एक लेंस की बात करते हैं, और इसकी फोकल लेंथ हमने क्या मानी है फिलहाल, एफ वन, जो हम बोल रहे हैं वही आपको लिखना है, ठीक है। इससे you distance पर, इससे you distance पर एक ऑब्जेक्ट रखा है ओ, तो ये इसकी इमेज बनाएगा, तो इसने इसकी इमेज बनाई, मान लीजिए ये लाइट ऐसे गिरी और ये रिफ्रैक्ट होकर के ये लाइट यहाँ पर कहीं आकर के गिर जाएगी, और यहाँ पर I dash पे इमेज बनाई जो इस लेंस से कितनी डिस्टेंस पर है, we dash lens से है, ठीक है। तो जब हम बात इसके रिफ्रैक्शन फार्मूले की करेंगे for lens L one, for lens L one, तो एल वन के लिए ऑब्जेक्ट की दूरी क्या है, you, image की दूरी क्या है, we dash, focal length क्या है, एफ वन। तो इसके लिए फोकल लेंथ का फॉर्मूला क्या लगाएँगे, one upon F one is equal to one upon V dash minus one upon U. ये क्वेश्चन नंबर क्या हो गया, वन। अब थोड़ा समझ लीजिए, बाद में करिएगा। अब क्या हुआ, इसके कंबाइंड में एक और पतला सा लेंस रखा हुआ है। अब ये ना समझना कि दूसरा पतला है पहला मोटा है, वो दोनों लेंस पतले हैं। ये दूसरा लेंस एल टू है जिसकी फोकल लेंथ एफ टू है। ओ की इमेज किसने बनाई है, पहले लेंस ने बनाई है I dash पे। जब एल टू रखा गया, क्या एल टू के सामने ओ दिखेगा उसको? नहीं दिखेगा ना, बीच में लेंस लगा हुआ है। तो I dash L two के लिए क्या करेगा, एक वर्चुअल ऑब्जेक्ट की तरह वर्क करेगा। रियल ऑब्जेक्ट तो ओ है, तो ये एल टू क्या करेगा, इसकी फाइनल इमेज कहाँ बना देगा, आई पर बना देगा। कितनी डिस्टेंस बनाएगा, वी। क्योंकि थिन लेंस है तो ये सेपरेशन नेग्लिजिबल है। तो for lens L two, for lens L two, object की दूरी क्या है, we dash, image की दूरी क्या है, we, focal length क्या है, एफ टू। तो one upon F two is equal to one upon V होता है ना, तो वन अपान we तो वन अपान we हो जाएगा, और वन अपान you क्या हो जाएगा, we dash हो जाएगा। इन दोनों को ऐड कर दो, एडिंग इक्वेशन वन एंड टू, तो ऐड करोगे तो वी डैश वी डैश क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, तो आ जाएगा one upon F one plus one upon F two is equal to one upon V minus one upon U. ये इक्वेशन नंबर वन है। इसके बाद पहले यहाँ तक पहुँचिए, फिर हम बात करें। अब देखिए, अगर हम मान लें कि Combined Focal Length एफ मान लें, let F be the combined focal length, be the combined focal length, मतलब क्या हुआ, क्या कहना चाहते हैं हम? हम कहना चाहते हैं कि ये एक लेंस, एक दो लेंस नहीं, एक लेंस है, ये एक लेंस है जिसकी ऑब्जेक्ट की दूरी कितनी है यू, और इमेज कहाँ बन रहा है आई पे। तो one upon F is equal to क्या होगा, one upon F is equal to one upon V minus one upon U होगा। क्वेश्चन नंबर ये इनको ऐड किया है ना, तो ये क्वेश्चन थ्री हो गया, ये क्वेश्चन फोर हो गया। ज़रा इक्वेशन थ्री और फोर को देखिए, दोनों का ये साइड इक्वल है ना, तो यानी कि दोनों के लेफ्ट हैंड साइड भी इक्वल हो जाएंगे। तो कर दीजिएगा by equation three and four, by equation three and four, तो क्या रिजल्ट आया, one upon F is equal to one upon F one plus one upon F two. तो ये Combined Focal Length का फार्मूला होता है, इसको आप यहीं लिख दीजिए, ठीक।
सर जब लेंस कंबाइन करेंगे तो उसके बीच ऑप्टिकल डिस्टेंस
नहीं नहीं नहीं, वो लगभग मान लिया गया है कि इतना पतले लेंस है, इनमें कोई बहुत खास अंतर नहीं है, ये मान के चला गया है, ठीक है।
तो इमेज फॉर्मेशन
नहीं, थोड़ा बहुत तो आएगा आएगा, लेकिन उतना उसको नेग्लेजिबल मान लिया गया कि ये नेग्लेजिबल है, ये बहुत थिन लेंसेज हैं, ये इनके बीच की दूरी का कोई मतलब नहीं है। अदरवाइज बीच में गैप तो होगा ही थोड़ा बहुत, लेकिन मान लेते हैं ये नहीं होगा। तो Combined Focal Length का फार्मूला वन अपान एफ बराबर one upon F one plus one upon F two. इसमें दोनों लेंस कैसे थे, कॉन्वेक्स। अब अगर हम मान लें कि let one lens is concave, first lens is convex, lens is convex, पहला कॉन्वेक्स होगा, and second is concave, second is concave. अभी क्यों पहला कॉनकेव नहीं ले रहे हैं हम बता रहे हैं अभी। तो यानी कि सिंपल सी बात है कि कॉनकेव की फोकल लेंथ कैसी होगी, नेगेटिव, और कॉन्वेक्स की पॉजिटिव। तो फॉर्मूला क्या बनेगा, one upon F is equal to one upon F one plus one upon ये माइनस एफ टू हो जाएगा ना। तो इसको सॉल्व करेंगे तो one upon F is equal to minus यहाँ बीच में आएगा, एलसीएम लेंगे आप एफ वन एफ टू, तो यहाँ पर क्या आएगा F two minus F one. तो यहाँ से एफ की वैल्यू क्या निकलेगी, एफ की वैल्यू निकलेगी F one F two upon F two minus F one. ये इक्वेशन नंबर डाल दो इसको सिक्स। अब यहाँ पर केसेस स्टार्ट होंगे, पहले यहाँ तक पहुँचिए। ज़रा देखिए यहाँ पर तीन केसेस आएंगे। पहला केस ये है कि भाई एक कॉन्वेक्स और एक कॉनकेव है। अगर F one is greater than F two. F one किसकी फोकल लेंथ है? कॉन्वेक्स की लेंस ले रहे हो ना एफ वन, और एफ टू किसकी ले रहे हो? सेकंड वाले की। और आपने कहा एफ वन एफ टू से बड़ा है, तो दो तरीके समझिएगा, एक मैथमेटिकली समझिएगा, एक फिजिकली समझिएगा। पहले मैथमेटिकली देखते हैं। देखो बाई इक्वेशन सिक्स, अगर एफ वन की वैल्यू बड़ी है तो ये ओवरऑल वैल्यू निगेटिव आएगी ना, नहीं आएगी भाई, एफ, एफ वन निगेटिव आ रहा है ना, तो F will be less than zero, बोले तो निगेटिव। और निगेटिव फोकल लेंथ किसकी होती है? कॉन्केव लेंस की। So combined lens, so combined lens will behave, will behave like concave lens, concave की तरह बिहेव करेगा। ये तो मैथमेटिकली हमने प्रूव कर दिया। अब ज़रा फिजिक्स की भाषा में देखिए, अभी बाई चांस से हमने बताया नहीं था, पावर फोकल लेंथ का उल्टा होता है ना, जिसकी फोकल लेंथ ज़्यादा उसकी पावर कम हो जाएगी। तो यहाँ किसकी फोकल लेंथ ज़्यादा है? कॉन्वेक्स की, तो पावर किसकी कम होगी? कॉन्वेक्स की। किसकी होगी? कॉन्केव की। तो जब कॉन्केव की पावर ज़्यादा है तो कंबाइंड लेंस किस तरह बिहेव करेगा भाई? गुंडागर्दी कौन दिखाएगा? कॉन्केव दिखाएगा ना। तो ये पहला केस है, नोट करिए। केस नंबर टू देखिए, इसी में हम आप उसी ओवरराइट ना कर देना। अगर F one less than F two है, एफ वन छोटा है एफ टू बड़ा है, तो ओवरऑल वैल्यू कैसी होगी? ये वैल्यू ग्रेटर देन जीरो होगी, यानी पॉजिटिव होगी। तो कंबाइंड लेंस कैसे बिहेव करेगा? कॉन्वेक्स तरह बिहेव करेगा, कॉन्वेक्स तरह बिहेव करेगा। हाँ, मिरर को लेंस पढ़ा जाए, हमने जानबूझ के मिरर लिखा था जिससे आप बताएँ कि हमने गलत लिखा है, ध्यान से आप देख रहे हैं कि नहीं देख रहे हैं, वरना हाँ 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 बोल रहे हैं केवल, ठीक है। क्यों? फोकल लेंथ किसकी छोटी है? कॉन्वेक्स की। जिसकी फोकल लेंथ छोटी उसका पावर, पावर का मतलब क्या होता है? बेंडिंग पावर, ठीक है। वैसे कोई कहता मैं बड़ा पावरफुल हूँ, बड़ों बड़ों को झुका देता हूँ, ऐसा बोलते हैं ना, तो वही लेंस भी करता है। अगर पावर ज़्यादा तो लाइट रे को ज़्यादा झुका देता है। तो भाई फोकल लेंथ किसकी ज़्यादा है? इसकी, कॉन्केव की। पावर किसकी ज़्यादा होगी? कॉन्वेक्स की। तो जब पावर ज़्यादा होगी तो दोनों मिलके सबसे ज़्यादा भौकाल कौन टाइट करेगा? कॉन्वेक्स। तो कंबाइंड लेंस कॉन्वेक्स तरह बिहेव करेगा, ठीक है। अब ज़रा तीसरा केस देखते हैं कि दोनों की फोकल लेंथ इक्वल है, तो मैथमेटिकली देखिएगा, अगर दोनों फोकल लेंथ इक्वल होगी तो डिनोमिनेटर में जीरो आ जाएगा ना, एफ क्या हो जाएगा? इन्फिनिटी। इनफाइनाइट फोकल लेंथ किसकी होती है? तो combined lens behave like a plane glass plate, like a plane glass plate, plane ग्लास प्लेट। क्यों? एक तो भाई मैथमेटिकली दिख रहा है। अब जरा फिजिक्स की भाषा में देखिए, कॉन्वेक्स क्या करता है? कॉन्वेक्स जो है वो लाइट रे को झुकाता है और कॉनकेव क्या करता है? दूर करता है, ठीक है। अब पैरेलल लेंस, अब पैरेलल लाइट गई, कॉन्वेक्स क्या कहेगा? जब मिल जा करके प्रिंसिपल एक्सिस पे। और कॉनकेव क्या कहेगा? अगर प्रिंसिपल एक्सिस गए पैर तोड़ दूंगा। अब प्रॉब्लम दोनों की ताकत सेम है तो लाइट रे क्या करेगी? वो बेचारी ना उनकी मानेगी, जब उनके इसे देख के चुपचाप चली जाएगी, मजबूरी होती है। समझ में बात आई नहीं आई? जैसे दो टीचर हैं, तो एक कहेगा इधर बैठना, दूसरा कहेगा इधर मत बैठना, तो आप क्या करोगे? खड़े रहोगे, बैठे तो मारेंगे, नहीं बैठेंगे तो मारेंगे, तो इससे बढ़िया दूर रहो। समझ में बात आ गई? तो ये आपका, अच्छा नोट करिए पहले। अब यहाँ एक कॉन्सेप्ट और बताइए, क्या दोनों लेंस कॉनकेव नहीं ले सकते हम? हमने बोथ कॉन्वेक्स लिया, एक कॉन्वेक्स एक कॉनकेव लिया, पहला कॉन्वेक्स दूसरा कॉनकेव लिया, पहले कॉनकेव नहीं लिया, क्यों? क्या दोनों कॉनकेव ले सकते हैं? बुक में नहीं लिया गया है, नहीं ले सकते हैं, नहीं ले सकते, क्यों? ऊपर चली जाएगी, मतलब छत पर ले जाएगी। देखिए पहला लेंस इमेज बनाता है और जब दूसरा लेंस जाता है तो वो उस इमेज का इमेज बनाता है, ठीक है। लेकिन पहला जो अगर कान, कॉनकेव ले लेंगे तो कॉनकेव इमेज कैसी बनाता है? वर्चुअल, यानी वो एक्चुअली में इमेज होती नहीं। और जब दूसरा कॉनकेव आएगा तो उससे क्या कहना पड़ेगा? जो इमेज बनी है पहले ने बनाई थी उसकी बनाओ इमेज, वो ढूंढेगा इमेज हम दिखी नहीं, दादा दिखे तो, इसलिए दोनों कॉनकेव नहीं हो सकते। अच्छा, अभी एक कॉन्वेक्स लिया था, एक कॉनकेव लिया था, पहला कॉनकेव कॉन, कॉनकेव नहीं ले सकते, पहला बना देगा वर्चुअल, और जब कॉन्वेक्स आएगा जो कि रियल इमेज बनाता है तो उसको पहले वाले की इमेज दिखनी चाहिए, इसलिए हम यहाँ पर एक कॉनकेव, दोनों कॉनकेव नहीं ले सकते, ठीक है। अब हम पावर ऑफ lens की बात करने जा रहे हैं। पावर ऑफ lens ये पहले बताना चाहिए था, जो कि बचपन से पढ़ते आ रहे हो। देखिए फिजिक्स की भाषा में लेंस की पावर का मतलब क्या होता है? लाइट रे जो गिरे उसको जो ज़्यादा झुका दे या जो उसका नेचर है, जो दूर करने का नेचर है तो दूर कर देगा, नहीं समझे? तो दोनों की पावर सेम हो सकते हैं ना, लेकिन वो उसका निगेटिव पावर होगा। तो अच्छा, अगर लेंस की फोकल लेंथ कम है, ठीक है, फोकल लेंथ कम है तो पावर उसकी ज़्यादा होगी, और फोकल लेंथ ज़्यादा है तो कम होगी। तो यानी कि पावर का फॉर्मूला क्या होता है? द क्या बोलेंगे, the reciprocal of focal length is known as power. Condition क्या है? The focal length should be in metre. तो पावर का फॉर्मूला होता है one upon F when F is in metre. अब आप कहेंगे साहब सेंटीमीटर में हो तो, तो अरे मीटर में कन्वर्ट कर लो, क्या दिक्कत है। और अगर हम कहें इसका यूनिट क्या होता है, तो वैसे तो मीटर इनवर्स होता है या इसका डायोप्टर होता है।
डायोप्टर होता है, ठीक है। तो डायोप्टर भी लिखते हैं और इनवर्स भी लिखते हैं, ठीक। और अगर एक कॉनकेव है तो पावर नेगेटिव आएगी, कॉन्वेक्स है तो पावर पॉजिटिव होगी, नोट करिए। अच्छा, अभी हम कह रहे थे smaller focal length greater the power, क्यों? अरे भाई स्मॉलर फोकल लेंथ का मतलब क्या होता है कि ये फोकल लेंथ, ये फोकस नज़दीक होगा, और आप जानते हैं कि पैरेलल जो लाइट रे आती है वो कहाँ गिरती है जाकर के, फोकस से होकर जाती है, तो फोकस कम होगा तो बेंडिंग अपने आप ज़्यादा हो जाएगी, और ज़्यादा बेंडिंग बोले तो ज़्यादा पावर, तो इसका मतलब फोकल लेंथ कम तो पावर ज़्यादा। अच्छा, हमने एक चीज़ और बताई थी कि power of the lens when it emerge in the liquid, याद करिए एग्जाम्पल हम दे रहे थे, power of the lens when emerge in the liquid, power of the lens, power of the lens when emerge in the liquid, emerged in the liquid, मतलब क्या हुआ कि भाई आप बड़े भौकाली मास्टर हैं, हाँ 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 हाँ, न्यूटन वो तो पहले पैदा हो गए, वरना हम ही न्यूटन थे, वो तो दे गए नहीं हम, वरना हम तो थोड़ा और उसमें बढ़िया बढ़िया देते, ठीक है। लेकिन जब आप मीडियम में जाएँगे, आपके चारों तरफ एटमॉस्फेयर में जाए, तो आपको मालूम होगा ना कि आपकी पावर क्या होगी। तो यानी कि जब लेंस किसी लिक्विड में जाएगा, किसी मीडियम में जाएगा, तब उसकी पावर का पता चलेगा। तो हमने तीन केस बताए थे, याद करिए, एक एग्जाम्पल दिया था हमने क्लास और स्टूडेंट का, याद है ना? ठीक है, टीचर और स्टूडेंट का क्या बताया था कि अगर टीचर क्लास में जाता है और टीचर का इंडेक्स क्लास के इंडेक्स से ज़्यादा है, लेकिन टीचर है वो और डेमो क्लास है, तो क्या होगा, उसका पावर कम हो जाएगा, याद हो गया। अगर क्लास में जाता है और क्लास का इंडेक्स बोले तो नॉलेज, टीचर के इंडेक्स बोले तो नॉलेज के बराबर है, तो टीचर खो जाएगा ना। समझ में आया कौन वाजपेयी, कौन अजय सिंह, कौन विजय प्रताप, यानी इमर्ज उसमें नहीं, वो पावर तो मारो गोली ना, वो डिसअपियर हो जाएगा, दिखेगा ही नहीं, ठीक है। और अगर क्लास का इंडेक्स ज़्यादा है, टीचर का इंडेक्स कम है, कहाँ हो भैया, वो अपना दांत दिखा देगा, हैं भैया क्या बताइए, अपना नेचर चेंज कर देगा। कॉन्वेक्स है तो कॉनकेव तरह बिहेव करेगा, कॉनकेव है तो ठीक है भाई। जैसे आप अपने आप को एक क्षेत्र, छोटे क्षेत्र में आप रहते हो, आप अपने बड़े भौकाली समझते हो, आ, मैं मारा, मैं, मैं था, जब मैं था तब हरे नहीं, अब हरे है मैं नहीं। और जब आप बाहर निकले तो आपको दिखता है ना कि मतलब आप एक छोटे से अदने से हो, आपके एक से एक चाचा पड़े हुए हैं जो फिजिक्स उनके अंदर घुसी हुई है, और जब वो बाहर जाते हैं देखते हैं, अरे दादा उससे भी ज़्यादा हो सकता है। हाँ, तो ये, तो ये डिपेंड कब करता है, जब लेंस कहाँ पहुँचता है, किसी मीडियम में पहुँचता है। समझ में आ गया, याद रहेगा ना। खैर, अब एक यहाँ पर केस और ले लीजिएगा, power of combined focal length लिखिए, फिर एक स्पेशल केस लिखवाते हैं। Power of combined focal length, combined lens, sorry, power of combined lens, Combined lens, पहले हमको पावर बतानी चाहिए थी। तो Combined Focal Length का फॉर्मूला क्या पढ़ा आपने, one upon F one plus, तो ये हो जाएगा power is equal to P one plus P two, काम खत्म हो गया। नहीं समझे? जैसा नेचर फोकल लेंथ का होगा वैसा नेचर पावर का होगा। अगर फोकल लेंथ निगेटिव है तो पावर भी निगेटिव होगी, यानी कॉनकेव के लिए पावर निगेटिव होती है। क्यों भाई? जनरल बात है कि पावर का मतलब क्या होता है, झुकाना, और वो तो क्या करता है, दूर कर देता है, इसलिए उसको निगेटिव लिया जाता है। ठीक है, वो भी उसकी पावर है, मतलब ज-, कम फोकल लेंथ ज़्यादा पावर उसकी भी होगी, दूर करने की पावर ज़्यादा है। ठीक है, नोट करिए। अब Combined Focal Length में आप क्या कर रहे थे, एक कॉन्वेक्स लेंस लिया था, उसने इमेज बनाई थी, दूसरा कॉन्वेक्स लिया, उसमें सटा के रख दिया, उसने फाइनल इमेज बना दी। अब कह रहे हैं अगर लेंसेज थोड़ा सेपरेट में रखे हों, प्रूफ नहीं करना है, if thin lenses separated by small distances, एक स्पेशल केस है, स्पेशल केसेस आपके बुक में नहीं है, वो सिलेबस में वो अलग की बात है, वो सिलेबस का ही पार्ट समझो। If thin lenses, thin lenses are separated by a small distance, separate की स्पेलिंग सही है ना? नहीं, स्पेलिंग इसलिए पूछ रहे हैं कि स्पेलिंग हमारा कोई सब्जेक्ट थोड़ी है, हम तो गलत भी लिखते हैं स्पेलिंग, क्या दिक्कत, बोलें सही है। हाँ, स्मॉल डिस्टेंस क्या मतलब है? मतलब कुछ नहीं, हमको डायग्राम थोड़ी बनाना है। तो अगर मान लें कि ये जो लेंस है ना, ये लेंस पहला लेंस था, इसकी फोकल लेंथ कितनी थी, एफ वन, और दूसरा लेंस जो है वो इससे थोड़ी दूर पर रखा हुआ है, यहाँ पर रखा हुआ है, ये एफ टू है। तो नियमतः एक ऑब्जेक्ट यहाँ रखा है, ये, ये आपका प्रिंसिपल एक्सिस है, और इसने इसकी इमेज यहाँ कहीं बना दी I डैश पे, और इसने इसकी फाइनल इमेज कहाँ बना दी, आई पर, और इसके बीच की दूरी कितनी है, डी। अगर ऐसा है तो इतनी दूर होना चाहिए कि ये इमेज यहाँ बने जा करके, नहीं समझे भाई? अगर इसने इस वाले लेंस ने इस ऑब्जेक्ट की इमेज यहाँ कहीं बना दी और यहाँ पर लेंस रखो तो क्या करेगा ये, बहुत ज़्यादा नहीं, बहुत ज़्यादा होगा तो इसकी इमेज अलग से बनाएगा जा करके, लेकिन उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो अगर इतनी डिस्टेंस है तो इसकी फोकल लेंथ का फॉर्मूला होता है one upon F is equal to one upon F is equal to one upon F one plus one upon F two minus D upon F one F two, ये फॉर्मूला होता है, याद रहेगा ना।
अच्छा, अगर पावर का फॉर्मूला लिखें तो ये P है ना, ये P1 है, ये P2 है, और देखिए माइनस डी कर दो और इसको one upon F one into one upon F two क्या हो जाएगा, P one into P two. ये एक अलग केस है, ये जनरली मेमोरी में नहीं रहता है क्योंकि सिलेबस का ये पार्ट नहीं है, ऐसा नहीं कह सकते आप, ठीक है। ये लगभग हाँ न्यूमेरिकल इस पर आ सकता है, तो इस फार्मूले को ध्यान से देख लीजिए। हाँ होंगे।